नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। बिहार विधान परिषद की 24 सीटों पर चुनाव होना है। फिलहाल चुनाव की रणभेरी नहीं बजी है, लेकिन बिहार की मुख्य विपक्षी पार्टी आरजेडी ने अपने सभी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। कौन-कौन से उम्मीदवार होंगे? सीपीआई के उम्मीदवार संजय यादव होंगे भागलपुर से, बाकी तमाम सीटों पर आरजेडी चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस ने भी पहली सूची जारी कर दी है। लेकिन अब तेजस्वी यादव नेता प्रतिपक्ष, जो कि आरजेडी के नेतृत्वकर्ता हैं, फिलहाल उनका सरदर्द बढ़ने वाला है, उनकी परेशानियां बढ़ने वाली हैं, क्योंकि जो बगावती स्वर अपना रहे हैं आरजेडी के ही कई नेता, वह आने वाले चुनाव में आरजेडी की फजीहत खड़ी कर देंगे। सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर हमारे साथ हैं। देखिए, इस बार जब टिकटों का बंटवारा हुआ तो हमने देखा कि हाँ, ए टू जेड वाली बात जो तेजस्वी यादव कहते थे वो दिखी, सवर्णों के प्रति प्रेम भी दिखा, ब्रह्मर्षि समाज के पांच लोगों को टिकट दिया, लेकिन अब अपने ही लोग तेजस्वी यादव के बगावती करते जा रहे हैं और ये खतरे की घंटी बजा रहा है।
देखिए आलोक, आरजेडी के बारे में एक परसेप्शन है और विशेषकर Lalu Yadav और Tejashwi Yadav के बारे में कि आरजेडी का जो आधार एम वाई समीकरण मुस्लिम और यादव, माना यह जाता है, परसेप्शन ये है कि जो Lalu Yadav और Tejashwi Yadav फैसला कर लेंगे वो फैसला इस दोनों जातियों को या कौम को, मुस्लिम और यादव दोनों को एक्सेप्ट होगा।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जैसा आपने कहा कि बिहार विधान परिषद की 24 सीटों के लिए चुनाव होना है और इसके लिए देखिए आधिकारिक तौर पर रणभेरी नहीं बजी है, लेकिन आरजेडी ने पूरी तैयारी कर ली है कांग्रेस से अलग जाकर। तो पहले तो पंगा कांग्रेस के साथ फंसा और जैसा आपने यह भी कहा कि ए टू जेड बनाने के का जो उद्देश्य है तेजस्वी यादव का कि उन्होंने भूमिहारों को भी टिकट दिया।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
वैसे मेरा यह मानना है कि यह चुनाव तो है जो वो रुपया लड़ता है, इसलिए टिकट देने की एक बुनियाद यह भी रही कि रुपया, हाँ रुपया किसके पास है, पर जो परसेप्शन है यादव और मुसलमान कि जो Lalu Yadav कहेंगे, जो Tejashwi Yadav कहेंगे वही होगा, वह इस मिथक को तोड़ रहा है, क्योंकि जो बगावत है उधर से ही दिखाई पड़ रही है।
हम्म। हम्म। वो धनबली थे। हम्म। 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 हम्म।
जैसे जैसे उम्मीदवारों का अनाउंसमेंट हुआ है तो आप देखेंगे कि यादव भूमिहारों को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हो रहे हैं।
या उन्हें ऐसा लग रहा हो कि अब हमें कहीं वो आके दबा ना दे, ये भी एक डर रहता है।
नहीं, देखिए दबाने और दुबाने की बात तो अलग है, लेकिन आप ये देखिए कि बात मानने को तैयार नहीं। जैसे कल देखिए, कल दो उम्मीदवारों का और चयन हुआ नवादा में श्रवण कुशवाहा को।
हम्म।
देखिए श्रवण कुशवाहा की जो राजनीति है नवादा में, वो कौशल यादव की फैक्ट्री या कौशल यादव की पाठशाला का है, और आरजेडी की जो बुनियाद है नवादा में वो राजबल्लभ यादव का है। तो राजबल्लभ यादव को किसी भी कीमत पर श्रवण कुशवाहा एक्सेप्ट नहीं होने जा रहे हैं। और यही वजह रही और यही पंगा फंसा था कि नवादा के उम्मीदवार के अनाउंसमेंट में देरी हुई और जैसे ही कल शाम को यह खबर फ्लैश हुई कि श्रवण कुशवाहा वहां उम्मीदवार होंगे, नवादा आरजेडी में विद्रोह की बिगुल बज गई।
बच गई।
नवादा में आरजेडी के जो अध्यक्ष हैं महेंद्र यादव लंबे अरसे से हैं, राजबल्लभ यादव के करीबी माने जाते हैं, उन्होंने अपना इस्तीफा भेज दिया और कहा यह जा रहा है कि इस फैसले से राजबल्लभ यादव जो जेल में बंद हैं, नवादा में बगैर राजबल्लभ यादव आरजेडी है नहीं, तो वे नाराज हो गए हैं क्योंकि इस चुनाव की तैयारी उनके परिवार के लोग भी कर रहे थे, उनके परिवार के कई लोग थे और जो परंपरा है, जो रिवाज है सर्टिफिकेट जमा कराने का, जो पंचायत त्रिस्तरीय पंचायत में चुनाव जीत कराते हैं, इस प्रक्रिया में राजबल्लभ यादव का परिवार पहले से लगा था, अशोक यादव की चर्चा चल रही थी, तो नवादा में भी बगावत हो गई। तो ये बगावत तो आपने नवादा में देखी। अब देखिए मधुबनी, मधुबनी में आपने मेराज आलम को उम्मीदवार बनाया और बगावत किसने की है?
गुलाब यादव ने।
आपके सबसे भरोसेमंद माने जाने वाले, जिनके साथ आप चलते थे फिरते थे, उन्होंने साफ साफ कह दिया, गुलाब यादव ने, जिन्हें आपने कभी विधायक बनाया, जिन्हें आपने एमपी का चुनाव लड़ाया, उन्होंने साफ साफ कह दिया कि मेरे साथ आरजेडी के लीडरशिप ने विश्वासघात किया है। तो बगावत की बिगुल वहां भी बच गई। गुलाब यादव कह रहे हैं कि हम अपनी पत्नी, जिनका नाम है अंबिका गुलाब यादव, उसे चुनाव लड़ाएंगे, किसी भी हाल में लड़ाएंगे।
किसी भी हाल में लड़ाएंगे,
तो फायदा किसको होगा? जेडीयू के विनोद सिंह को। तो वहां आपके मिराज आलम और विद्रोह में गुलाब यादव की पत्नी, गुलाब यादव ने अपनी बेटी को पहले वहां जिला परिषद का चेयरमैन बनवाया, यह भी आपको पता है। तो मधुबनी की स्थिति ये। दरभंगा की तस्वीर आपने ही दिखाई थी कि जब उम्मीदवार का चयन हुआ और जिसे उम्मीदवार नहीं मिला, उसने दरभंगा के आरजेडी कार्यालय में किस तरीके से तोड़फोड़ किया, लालटेन तोड़ दिया, झंडा जला दिया, सब कुछ हुआ।
लालटेन तोड़ दिया,
तो अब देखिए, आप आपको और जगह ले चलते हैं। आप देखिए, आपने मुंगेर, जिसके तहत मुंगेर, शेखपुरा, लखीसराय और जमुई जिला है, वहां आपने अजय सिंह को प्रत्याशी बनाया। अजय सिंह जाति से भूमिहार होते हैं, उनके बारे में कई तरीके की चर्चाएं हैं, पैसा कम खर्च करते हैं, जबकि चुनाव में पैसा बहुत आवश्यक होता है, तो आपने बना दिया। और उधर से जेडीयू से भी संजय प्रसाद की चर्चा है। देखिए, मुंगेर एक ऐसा क्षेत्र है जहां एनडीए में भी और आरजेडी में भी दोनों में पंगा फंसा है। तो इसी क्षेत्र में जमुई में गुड्डू यादव हैं, बड़े ही प्रभावशाली हैं, धनबली भी हैं और निर्विरोध चयन कराने के लिए जाने जाते हैं, हाँ, उन्होंने अपनी पत्नी को इसके पहले जिला परिषद में निर्विरोध जीत दिलवाई, तो वहां भी अब गुड्डू यादव मैदान में आ गए हैं।
काफी मशहूर है।
तो जब अजय सिंह आरजेडी के और जेडीयू के संजय प्रसाद लड़ेंगे तो गुड्डू यादव क्या करेंगे, यह भी देखने वाली बात होगी।
देखिए, गुड्डू यादव को लेकर ये भी बातें होती हैं कि गुड्डू यादव सुमित सिंह के भी काफी करीबी है,
सुमित सिंह के भी काफी करीबी होते हैं, लेकिन हमने आपको जैसा कहा कि देखना यह होगा कि जब संजय प्रसाद को टिकट दिया जा रहा है तो सुमित सिंह इसे कितना एक्सेप्ट करते हैं? मेरी जानकारी है कि वो इसे किसी भी कीमत पर एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है।
वो चाहेंगे ही नहीं कि संजय प्रसाद जीते,
संजय प्रसाद जीते। तो देखिए बीच में चर्चा ये थी कि सुमित सिंह अपनी पत्नी को चुनाव लड़ा सकते हैं,
लेकिन अब लगता है डैमेज कंट्रोल कुछ हुआ है।
ठीक है, डैमेज कंट्रोल भी हुआ है। तो जो देखिए बाहर से भले हुआ हो, दिल मिलने की बात नहीं हो सकती है।
हम्म हम्म
तो वहां एनडीए और इसमें भी पंगा फंसा है।
पंगा फंसा है। हम्म
अब देखिए आपने सारण छपरा में एक ब्राह्मण को टिकट दिया आरजेडी ने।
हम्म
अब वहां के यादव कह रहे हैं कि छपरा में ब्राह्मण का क्या मतलब, तो वहां भी एक मजबूत यादव को सामने लाने की तैयारी हो गई है और पूरी हो गई है।
हम्म हम्म
तो वहां भी देखिए अब जब यादव मैदान में आएगा तो इसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा बड़ा कहना मुश्किल होगा। तो जो मैं कह रहा था कि जो परसेप्शन है कि Lalu Yadav और Tejashwi yadav जहां कहेंगे यादव और मुसलमान वहीं होंगे, वह इस चुनाव में होता नहीं दिख रहा है, क्योंकि बागी। अब देखिए पटना में ही, पटना में आपने अनंत सिंह के
हम्म करीबी कार्तिकेय सिंह को टिकट दे दिया।
कार्तिक सिंह को टिकट दे दिया, खुद Lalu Yadav ने अनाउंस किया, जेडीयू की ओर से वाल्मीकि सिंह रहेंगे।
हम्म जेडीयू की ओर से वाल्मीकि सिंह रहेंगे।
देखिए पटना की स्थितियां परिस्थितियां दूसरी हैं।
हम्म
तो अनंत सिंह के ही दोनों पहलवान हैं, एक पुराने वाले एक वर्तमान वाले।
हम्म
लल्लू मुखिया आ गए हैं मैदान में, निर्दलीय लड़ेंगे।
निर्दलीय लड़ेंगे।
लल्लू मुखिया बाढ़ का विधानसभा चुनाव भी लड़े थे और वे बाढ़ का विधानसभा चुनाव भी आरजेडी के टिकट पर ही लड़ना चाहते थे, लेकिन वो सीट कांग्रेस के खाते में चली गई थी। तो लल्लू मुखिया के बारे में यह कहा जा रहा है कि उन्हें जेडीयू के भीतर से भी कुछ बैकअप है, ठीक है ना, तो ये कहा जा रहा है।
हम्म
तो अब यहाँ यहाँ भी देखिए दो, एक भूमिहार एक कुर्मी और बीच में लल्लू मुखिया।
ला हम्म
लल्लू मुखिया को शांत कराने की कोशिश Tejashwi yadav करते भी तो ये होता नहीं, यह बात सही है, क्योंकि वहां लड़ाई अनंत सिंह की है। तो यह जो पंगा है और ऐसे पंगे आपको अभी और कई क्षेत्रों में दिखाई पड़ेंगे जहां उम्मीदवारी को लेकर जो घमासान चल रहा है और लोग मानने को तैयार नहीं है। देखिए, और दूसरी बात यह है कि यह चुनाव जो है इसमें बड़े नेता जो हैं चुनाव प्रचार को नहीं जाते हैं, इसमें रुपया ही लड़ता है।
हम्म
तो आपने,
रुपया और बहुत तो बहुत फोन से बात।
हाँ, आप कितने से फोन से बात कर लेंगे। और देखिए एक बात यह भी कही जाती है, नीतीश कुमार भी कहते हैं कि देखिए जब हमने Lalu Yadav Tejashwi yadav के उम्मीदवार के खिलाफ, यादव उम्मीदवार के खिलाफ यादव को मैदान में उतारा है तो जीत हमें मिलती है।
हम्म हम्म
वे तमाम उदाहरण गिना देते हैं, उदाहरण गिना देंगे आपको बांका का, गिरधारी यादव की जीत का, ऐसे और भी कई उदाहरण दिखा।
हम्म हम्म
तो देखना यह है कि किस तरीके से Tejashwi yadav इस डैमेज को कंट्रोल करते हैं और भूमिहारों को टिकट जरूर दिया है, लेकिन क्या जो भूमिहारों को टिकट दिया गया है उनके साथ जो Tejashwi yadav Lalu Yadav का आधार वोट है, यादव और मुसलमान, उनके साथ खड़े हो पाते हैं कि नहीं हो पाते हैं। देखिए अब तक पूर्णिया में इन्हें उम्मीदवार नहीं मिला है, और समस्तीपुर में भी उम्मीदवार की घोषणा में देरी इसलिए हुई क्योंकि पहले ये रोमा भारती को टिकट नहीं देना चाहते थे। रोमा भारती अखिलेश राय की पत्नी है, अखिलेश राय के किस्से बहुत हैं, हमने कभी खबरों के पीछे में कहानी भी सुनाई है। अखिलेश राय की हत्या हुई थी, रोमा भारती एक बार एमएलसी भी बनी है, तो वहां भी कई उम्मीदवार और दावेदार थे, तो वहां भी अब किस तरीके की बगावत सामने आती है इस पर हमें ध्यान रखना होगा। पूर्णिया में ये दिलीप जायसवाल के खिलाफ किसे उम्मीदवार तलाशते हैं, पहले बीच में चर्चा हो रही थी कि संजीव मिश्रा लड़ेंगे पनोरमा ग्रुप वाले, लेकिन वे पीछे हट गए हैं, तो यह देखने की बात होगी। और कटिहार में भी देखिए, कटिहार में अशोक अग्रवाल के खिलाफ लड़ना है, आपने कुंदन यादव को उम्मीदवार बनाया है जो रिश्ते में पप्पू यादव के मामा भी लगते हैं, ठीक है ना। और उधर कांग्रेस ने सुनील यादव को बना दिया, तो या तो दो यादव ही लड़ेंगे, तो मतलब यादवों पर भी आपका कंट्रोल। अब आप देखिए बेतिया, ठीक है ना, वेस्ट चंपारण जिसे आप कहते हैं, वहां आपने इंजीनियर सौरभ कुमार को बनाया, वहां कांग्रेस एक मुसलमान प्रत्याशी देने जा रही है, और अपना ही आधार वोट कटेगा।
जो आपका ही वो आधार वोट कटेगा,
और दूसरी जो सूचना है वहां से कि एक पुरानी फैमिली है, दस्यु फैमिली है, उसके बेटे, उनका इतिहास नहीं है, वे भी चुनाव लड़ने को मजबूत हैं, बाहुबल से भी मजबूत हैं और धनबल से भी मजबूत हैं। कहा यह जाता है कि Lalu Yadav से बातचीत भी हुई थी कि आप चुनाव मत लड़िए, सौरभ को ही लड़ने दीजिए, सौरभ जाति से भूमिहार है, लेकिन वहां भी रजामंदी नहीं हो पा रही है। तो ये परेशानियां जो हैं तेजस्वी यादव को परेशान कर सकती है और इससे नतीजे प्रभावित हो सकते हैं। जब एनडीए का लिस्ट ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगा तब हम देखेंगे कि एनडीए में बगावत कहां कहां होती है।
देखिए, कुल मिलाकर अगर हम देखें तेजस्वी यादव की पार्टी की, जो कि मुख्य विपक्षी पार्टी है, तो आप बहुमंजिली इमारत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तमाम जातियों को साथ लाने के बाद तमाम जातियों को साथ लाने की कोशिश भी कर रहे हैं, कवायद चल रही है, लेकिन जो आपका आधार है, जो आपका बेस है, जो आपके पिलर्स हैं ग्राउंड के, क्या वो स्थिर रह पाएंगे? क्योंकि बगावती स्वर जिस तरीके से उठ रहे हैं, ये आने वाले समय में अगर भूकंप आया, अगर भूचाल हुआ, तो ना इमारत बन पाएगी, ना ही जो आधार पहले से रहा है उसमें तो खैर सेंध लगेगा ही लगेगा। खैर तेजस्वी यादव कैसे इसको कंट्रोल करते हैं, क्योंकि अब अग्नि परीक्षा की बारी है, देखते हैं आगे चुनौतियों पर कैसे कैसे चलते हैं तेजस्वी यादव, कैसे कैसे स्वीकार करते हैं और फिर उसका मसला कैसे निकालते हैं। जीत अंतोगत्वा किसकी होगी ये तो फिलहाल कह पाना बड़ा मुश्किल है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।